आपको राष्ट्रपति के सम्मान की चिंता है?
समय भी
पूछ रही हूँ आप।
बिल्कुल।
क्षमा मांग लीजिए।
तो फिर जब आपके कुछ नेताओं ने उनके खिलाफ बयान दिया तो आप दिखाइए आपने कब उनके खिलाफ बोला? कहीं राष्ट्रपत्नी उनको कहा सर, तब आपको ये पीड़ा हुई थी क्या?
अंजना जी, जीबान का फिसल जाना उतना घातक नहीं जितना नीयत का फिसल जाना है। ये नीयत ये नीयत के फिसलने का प्रश्न है।
इवन
प्रधानमंत्री जी
आपके प्रवक्ता है ना डॉक्टर अजय कुमार, उन्होंने क्या कहा था? इविल फिलोसफी को रिप्रेजेंट करती हैं, वो भी जुबान फिसली थी।
नहीं, देखिए, कांग्रेस पार्टी हमेशा से आदर करती रही है, जहां तक ये कहते हैं चुनाव लड़ने का प्रश्न, तब वो उम्मीदवार थी, लेकिन आज अभिभावक हैं संविधान की। आज क्यों नहीं आप आमंत्रित, आमंत्रण पत्र तक नहीं दिया? सुधांशु जी होंगे, मनुक नागर जी होंगे उसमें।
पर तो जवाब देना होगा। वो कह रहे हैं आमंत्रण क्यों नहीं, यहाँ राष्ट्रपति भवन, यहाँ पर नया नई नया संसद भवन।
मैंने तो बताया, ये संसद के भवन का उद्घाटन एक सार्वजनिक कार्यक्रम है, जैसे 15 अगस्त के कार्यक्रम में नहीं बुलाया जाता है राष्ट्रपति को, सार्वजनिक कार्यक्रम है, वो संवैधानिक प्रमुख हैं।
जवाब
जब संविधान के सम्मत सत्र शुरू होगा तब होगा। और दूसरा मैं पूछना चाहता हूं,
बस अंतर यही है अंजना जी,
हाँ,
एक मिनट, इन्होंने कहा, एक एक पूरी बात सर, सर अपने अपने टर्न पे बोलिए, अपने अपने टर्न पे सुनिए।
अंतर यह है कि ये भवन, ये भवन सिर्फ ईंट मिट्टी पत्थर का भवन मानते हैं, उसकी भावनाओं को के प्रति आदर करना सीखिए Sudhanshu Trivedi जी, उसकी भावना है ये जिसमें जिसमें सदन को,
भावना तो इनकी ये है कि ये राष्ट्रपत्नी शब्द बोलते हैं। अरे भाई अपने अपने टर्न पे बोलिए मान्यवर,
बारी बारी से बारी।
संसद को परिभाषित जब
अच्छा
बारी बारी से सर
किया गया,
सुनिए ना अभय जी, अभय जी, अभय जी,
अब सुन लीजिए तब आप
परिभाषित जब,
वो पूरा कर ले, पूरा कर।
बोलिएगा। ये देखिए कितना बचकाना तर्क कहें या शातिराना तर्क कहें कि राष्ट्रपत्नी इसलिए बोल दिया चूंकि उन्हें यह लगा कि वो गैर Hindi भाषी है इसलिए उनकी जबान फिसल गई। मैं विनम्रता से पूछना चाहता हूं, कोई ऐसा बांग्ला भाषी नहीं जिसको पत्नी शब्द का मीनिंग ना पता हो। भारत की किसी भाषा में किसी को ऐसा नहीं है कि पति हो पत्नी ना पता हो। और जो बांग्ला भाषियों के तो कहते हैं कि हम गैर Hindi भाषी हैं इसलिए जबान फिसल गई, मगर सोनिया जी तो गैर भारतीय हैं, उनकी जबान तो आज तक ऐसी नहीं फिसली। वो जबान नहीं फिसली थी, आपके दिल की जो असम्मान, अवमानना, तिरस्कार है राष्ट्रपति के लिए, वो जुबान से निकली
तो सिर्फ यही,
ठीक है, अमित जी, अमित जी को एक बार लाने दीजिए।
थी।
सिर्फ यही कारण है कि आप नहीं बुलाना चाहते, सिर्फ यही सारे
अमित जी, हाँ।
नहीं, नहीं, मैं तो ये कह रहा आपका असली चेहरा बता रहे हैं ना, बगुला भक्ति का असली चेहरा दिख रहा है।
कारण है। नहीं, हमारे चेहरे पर मत जाइए, आप तर्क दीजिए क्यों नहीं। आज कम से कम अंजना जी के शो में एक जवाब दे दीजिए, क्या ये सिर्फ सिंगल फोटो फ्रेम का विषय नहीं है?
अच्छा अभय जी, थोड़ा सा सुनिए ना, गुस्सा छोड़िए। कल को सांसद बनिएगा तो इस नए संसद भवन में जाइएगा कि नहीं जाइएगा?
स्वाभाविक है, हमने कहा कहा, हमने तो यही कहा कि
जाएंगे ना? नहीं, ललन सिंह तो कह रहे हैं कि संसद भवन में दूसरा काम करेंगे, वो उसको संसद रहने नहीं देंगे।
अंजना जी, भवन का, भवन का वैभव उसकी जीवंतता से है, उसकी आत्मा से है, जो प्रजातंत्री व्यवस्था है, अगर उसको उखाड़ कर फेंक देंगे।
गलत कह रहे हैं वो? मतलब आप, आप, आप नीतीश कुमार की पार्टी से सहमत नहीं है इस पर?
नहीं, मैं ऐसे किसी कांग्रेस पार्टी ऐसे किसी
ललन सिंह जी ने कहा है ना, उसके लिए एक पंक्ति कही जा सकती है, न नौमन तेल होगा ना राधा नाचेंगी।
ललन सिंह जी के बयान, हाँ चलिए अमित जी, अब ये कहा जा रहा है समाजवादी पार्टी की तरफ से Sengol को हिंदुत्व के एजेंडे के तहत रखा जा रहा है, ये क्या मतलब है इसका?
नहीं, Sengol से भी बड़ा विषय है जो माननीय अखिलेश यादव जी ने आज कहा है, समाजवादी लोग जो कह रहे हैं कि भारत की संसद तो आप बना रहे हो, भारत की संसद तो आप बना रहे हो, लेकिन भारत की जो संसद की आत्मा है, जो भारत की आत्मा है, प्रधानमंत्री जी आज ही के दिन शपथ लिया था उन्होंने पहली बार बतौर प्रधानमंत्री, नौ साल पूरे हो रहे हैं।
हाँ। जी, हाँ।
मंदिर जब संसद की सीढ़ियों पर पर चूमते हुए कदम कहा था कि पक्ष विपक्ष टीम इंडिया बन के काम करेंगे, कोई दुश्मनी का भाव नहीं होगा। इस नौ साल में भारत के लोगों ने क्या देखा? नौ साल में भारत के लोगों ने देखा कि इस देश में किसानों के मुद्दे पर संसद में चर्चा नहीं होगी। प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि मैं आऊंगा, सरहदें हमारी सुरक्षित रहेंगी। चीन के मामले में अखिलेश जी ने बहुत साफ साफ कहा, प्रधानमंत्री जी आगे बढ़िए, समाजवादी पार्टी आपके साथ है। क्या हुआ? हमारे देश पे आक्रमण करके हमारा भूभाग कब्जा किया। प्रधानमंत्री जी पता नहीं क्यों डरते हैं। आज संसद में जब हमने चीन पे चर्चा करने का बात बोले, प्रधानमंत्री जी चर्चा करने को तैयार नहीं है। एनआरजीए का वर्कर, किसान कितने अनगिनत मारे गए इस देश के अंदर। प्रधानमंत्री जी ने कहा कि ठीक है, आप विड्रॉ कर लीजिए, हम आपका हक सम्मान दे देंगे। आपने उनको विश्वासघात किया उनके साथ। एमएसपी का मामला आज तक नहीं हुआ। जातिगत जनगणना पे मलूक नागर जी यहां पर हैं बीएसपी से। जब भी सवाल भारत की संसद में माननीय अखिलेश जी ने उठाने की बात बोली, भारत की संसद में चर्चा नहीं हो रही है। सवाल यह है कि क्या यह देश राष्ट्रपति शासन की तरफ जा रहा है, जहां एक शहंशाह होंगे बहादुर शाह जफर की तरह और पूरा देश उनको सुनेगा, रेडियो पे सुनेगा, संसद में सुनेगा, भाषण में सुनेगा, एक तरफा बात चलेगा।
ठीक है,
नहीं, वो शायद
जवाब दीजिए इसका, उसके बाद से उसके बाद से मलूक
ये भारत की
वो
नागर।
संसद की आत्मा है।
जो दोनों बोल रहे हैं अपनी अपनी पार्टियों का अनुभव बोल रहे हैं, जहां एक ही एक साहिब आलम है, फर्जंद अंजुमन है, वली हैदर सल्तनत है, और दोनों का जो हुक्म है वही पार्टी का, मेरा वचन ही है मेरा शासन, वो आपकी दोनों पार्टियों में है, इसलिए वो आपको अपने लिए
हमें ऐसी संसद से विरोध हमारा।
ये एंगल भी बीजेपी लेकर आई।
नजर आ रहा है।
एक सेकंड रुक जाइए जमई साहब, उससे पहले मलूक नागर साहब आपसे एक कमेंट। आप लोग साथ दे रहे हैं, कुछ पक रहा है क्या? ये समाजवादी पार्टी की तरफ से कहना है।
पक्ष तो ये रहा है कि जो राष्ट्रपति जी के महामहिम जी की बात कर रहे हैं वो दलित और आदिवासी, उस समय जब उनका चुनाव था तो ये विरोध कर रहे थे, राष्ट्र की पत्नी बता रहे थे। और जो उपराष्ट्रपति का चुनाव था जो बात कर रहे हैं अभी, वो पिछड़े समाज से थे, जाट समाज से थे, उसका भी विरोध कर रहे थे। ये नई संसद बनी, इसका भी विरोध कर रहे थे। सब अंजना जी, मैं, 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 मैं बता रहा हूँ, मैं अंजना जी, अंजना जी प्लीज काम की बात पर आ रहा हूँ।
लेकिन चुनाव में अपना उम्मीदवार होना अलग बात है, एक बार राष्ट्रपति बन जाए उसके बाद उनके, हाँ ठीक है, पूरी पूरी करिए। हाँ,
ये जब संसद बड़ी बन रही है, नई बन रही है, इसका भी विरोध कर रहे थे। 1913 में कैलकाटा में लेजिस्लेचर सिस्टम स्टार्ट हुआ और ये 1917 में बननी शुरू हुई बिल्डिंग और 26 में पूरी हुई, 27 में पहला सेशन हुआ, जब 20 करोड़ से कम लोग थे। और 1947 में, जब तक नाम सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली था, 1947 में जब दोनों देश अलग हुए, 37 करोड़ थे, 7 करोड़ पाकिस्तान में पहुंच गए, 30 करोड़ यहां रह गए।
पॉइंट क्या है आपका?
पॉइंट ये है कि अब 140 करोड़ लोग हैं, उस संसद में काम नहीं चलना, ज्यादा एमपी चाहिए, बड़े बड़ा काम चाहिए, बड़ा देश हो रहा है, विश्व में फैल रहे हैं, उसका भी विरोध कर रहे हैं।
हाँ। हाँ,
ये बगैर मतलब की बातों पे विरोध करोगे तो विपक्ष में सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस है, कमजोर हो जाएंगी। और अगर विपक्ष कमजोर हो गया तो देश कमजोर, और भाजपा और जो आज की सरकार है फिर ये अपनी चलाएंगे, तानाशाही चलाएंगे। असलियत में समझ नहीं पा रहे, कंफ्यूज है।